Hare Krishna, शायद आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे होंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है और बहुत ही प्रेरणादायक। हर वक्त चाहता है, आप सभी लोग चाहते हैं कि मृत्यु के समय हम भगवान का स्मरण कर सकें, is it not? ताकि हम भगवान के पास जा सकें। तो यहाँ पे स्वयं भीष्मदेव ये सूत्र बता रहे हैं कि कौन सा भक्त है जिसको भगवान का दर्शन मृत्यु के समय होगा। बहुत ही सुंदर श्लोक है, बहुत सुंदर श्लोक है। श्रीमद् भागवतम प्रथम स्कंद नवाध्याय बाईसवां श्लोक। तथापि एकांत भक्तेषु पश्य भूपानुकंपितम यन्मे संत्यजतः साक्षात कृष्णो दर्शनमागतः। बहुत ही भावपूर्ण श्लोक है। तथापि, तथापि का मतलब समझते हैं कि तथापि हो, ऐसा होते हुए भी, कैसा होते हुए, भगवान यद्यपि सभी के प्रति सम है, किसी से द्वेष नहीं करते, किसी पे विशेष अनुग्रह नहीं करते हैं, लेकिन तथापि फिर भी, और फिर भी कहने का मतलब ही है कि कुछ विशेष बात है, तथापि फिर भी एकांत भक्तेषु, अपने एकांतिक भक्तों में पश्य, एकांतिक मतलब जो भगवान कृष्ण के अलावा अब और किसी देवी देवता की पूजा नहीं करते हैं, कृष्ण की भक्ति ही करते हैं। पश्य भूपा, भूपा मतलब पृथ्वी का पालन करने वाले, हे युधिष्ठिर महाराज आप राजा हो, देखो। पश्य भूपा, हे राजा आप देखो, अनुकंपितम, इनकी अनुकंपा को अपने एकांतिक भक्तों पर देखो। क्यों, क्या, क्या आप कह सकते हो, क्यों कह रहे हो कि विशेष कृपा आप पर कर रहे हैं? तो कह रहे हैं यन्मे असूस त्यजतः, आंसू का मतलब होता है प्राण। जब मैं इस समय प्राण त्याग रहा हूं, साक्षात कृष्ण, साक्षात भगवान कृष्ण दर्शन मागतः, अपना दर्शन देने के लिए या मेरा दर्शन करने के लिए या अपना दर्शन देने के लिए स्वयं कृष्ण उपस्थित हो गए। तो सूत्र आप बहुत स्पष्ट समझ रहे हैं। इस भक्ति, भक्ति को हम कर रहे हैं, सभी के जीवन में सुख और दुख आएगा, हानि लाभ आएगा, शोक मोह सब कुछ होगा, लेकिन हर परिस्थिति में अगर हम भगवान का नाम जप करते रहते हैं, भक्ति करते रहते हैं, तो ये है एकांतिक भक्ति। इस जगत की परेशानियों से प्रभावित तो होंगे ही हम, स्वाभाविक सी बात है, लेकिन इसमें भी भगवान की भक्ति करते रहेंगे तो भगवान ऐसी व्यवस्था करेंगे कि मृत्यु के समय हम भगवान का स्मरण कर पाएं। Does it make sense to you? एकदम स्पष्ट है। किसी भी अवस्था में प्रतिदिन हर दिन जो जो व्यक्ति भगवान का भजन कर रहा है, अपितु भगवान को जो सबसे प्रिय है उनके नामों का उच्चारण उसको बड़ी सावधानी से रोज कर रहा है, तो जब वह शरीर त्यागेगा तो कैसे कृष्ण उस भक्त को भूल सकते हैं? Please try to understand, please try to understand. भगवान कृतज्ञ हैं एक एक नाम उच्चारण के लिए। अगर आपने सुख में दुख में जो सब उन्हीं के द्वारा दिए जाते हैं, गीता में स्पष्ट लिखा है, तो उन सारी एग्जाम्स में, सुख में, दुख में, हानि में, लाभ में भगवान का नाम उच्चारण करना नहीं छोड़ा है, तो कृष्ण ऐसे भक्त को कैसे छोड़ सकते हैं? ये करके देखिए जीवन में और निश्चित आप भगवान की प्राप्ति करेंगे। हम अपने मन से नहीं बोल रहे, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है। और आप जानते हैं, जो लोग भागवतम सुन रहे हैं, भगवान बहाना कर करके युधिष्ठिर महाराज में मोह उत्पन्न करके, अज्ञान उत्पन्न करके, दुख उत्पन्न करके, बहाना करके इतने लोगों को लेकर ऋषि मुनियों के साथ वहां पहुंच रहे हैं जहां भीष्मदेव शरीर त्यागने वाले हैं। See how much caring Krishna is. So please give your life to Krishna. भगवान के समर्पित होइए, भगवान को अपनी वाणी समर्पित कीजिए, कर्म समर्पित कीजिए, अपने मन को समर्पित कीजिए और भगवान निश्चित आपको अपने पास लेके आएंगे। Very nice shloka for all us to meditate upon. और ये सत्य बात है कि ऊपर नीचे होगा जीवन में, कितना ऊपर नीचे भीष्म पितामह का हुआ। आप में से किसी को ये स्थिति प्राप्त नहीं होगी कि बाण पूरे शरीर में धंसे पड़े, घबराइए मत, इतना नहीं होगा। <laughs> लेकिन गति वही प्राप्त होगी, बस लगे रहिए भगवान की भक्ति में हर तरह से। Hare Krishna. इस संबंध में श्रील प्रभुपाद जी का एक और बहुत सुंदर वक्तव्य है। गुणार्णवा प्रभु कह रहे थे, बहुत भावपूर्ण। वो कह रहे थे कि Krishna Balram will not just sit idle when their servant is leaving their body. जब उनका सेवक शरीर छोड़ रहा है तो कृष्ण बलराम केवल हाथ पे हाथ धर के नहीं खड़े रहे। जिसने जीवन भर कृष्ण की सेवा की है, कृष्ण उसको कैसे भूल सकते हैं? आज मैं प्रभुपाद जी का प्रवचन सुन रहा था, उसमें बोल रहे थे कि देखिए, प्रेम दोनों तरफ से होता है। भक्त अगर भगवान के प्रति समर्पित होता है तो भगवान भी भक्त के प्रति समर्पित होते हैं, विशेष ध्यान रखते हैं, रखते हैं, रख रहे हैं और रखेंगे। विश्वास करके चलिए। जीवन भर भगवान का जिसने नाम उच्चारण करके सेवा करी है, उसकी दुर्गति कभी नहीं हो सकती, वह निश्चित भगवान की प्राप्ति करेगा। Please continue to chant despite all difficulties which may come in your life, in anyone's life. Hare Krishna.